एक्सेलेंसी हम लंबे समय से एक बात सुनते हैं जाएं कि उत्रगी सबसे पहली केजुएल्टी टूथ हो पारे हैं लेकिन जब आज मैं उन बालबों की स्मृति में बनाई हुए रूजियम को हपके साथ जागर करने सर्था सुमनद्वित कर रहा था तो मेरा मन भरा था दिल को गहरी चोड पहुची थी और मुझे लगता है कि युद्वित की सबसे पहली केजुएल्टी किसके होती है तो इंद्रदोष बालबों के होती है और वो बहुत दर्द्राम करता है किसी भी सुशास्कुरत समाज में है जो मानविय मुल्य में विश्वास करते हैं उनके लिए हैं और जो एक सम्मेधन से व्यक्ति होते हैं उनके लिए हैं इस प्रकार की घटना हैं कतई स्विकार्ण नहीं हो सकती हैं दुनिया में मानविय मुल्य में विश्वास करने वाला पोई विवेक्ति हैं इसको स्विकार्ण नहीं कर सकता हैं एक्सेंसी इस तर्द्राक रस्तित्यों के बीच भी आपने जिस्त कर्म जोश्य से मेरा और मेरे डेलिएशन का स्वागत लिया इसके लिए बारदय से आप भारवेत करता हैं एक्सेंसी आज का दिवस भारत और युक्रेन के समंद्रों के लिए एक बहुत ही एतिहासी दिवस है कि भारत का उधान मंत्री आज पहली बार युक्रेन की धरतिक लाए यह अपने आप में एक एतिहासी दिवस है कर आपका नेशनल डे है यह भारत ही महत्वपून दिवस है मेरी तरब से एक सो चारीज करोर हर्तियों की तरब से मैं आपके इंडेटन डे अनेक अनेक को कामणा ही देता हूं और मैं कामणा करता हूं शांति के लिए सूख और समरुद्य के लिए स्लेंजी 2021 में ग्लासगो में बिने थे और पहली ही मुलाकात में एक गहरी मिद्रता का अनुपूप रहे थे और तम आपने मुझे उक्रेन आने के लिए बहुत ही आग्रसे निमता दिया था लेकिन मैं तल्पुना नहीं कर सकता हूं कि मुझे ऐसी परिस्तिति में विख्रेना लेकी नौबत आएगी एसरेंसी लिए हमारे विर्पक्षिय संभंदों में ऐसी विख्रित कालथन में ही प्रगति हो रही है और मैं कह सकता हूं कि इसे तनावपूण वातावर्ण में यह प्रगति हम दों देशों की मेक्चुरिटी को प्रतिवेंबित करती है एक्सिलेंसी मैं आज बड़े आदर पुर्वक्त मेरे उप्धावना को जख्ते करना चाहता हूं कि जब युद्ध के प्रारुवे दे थे भारत के हजारों बच्चे जो यहां सुख्षा के लिए थे पढ़ने के लिए थे वो शुद्ध के कारफसे हुगे थे उनको बहार निकालने में आपने जो मदद और जिस सम्वेदन सिर्था के साथ हमारी चिंताओं को आपने और सुल्जाने के लिए फ़र सब प्रयास किया है इसके लिए मेरी तरफ से मेरे देश के 140 परोड नागरी को की तरफ से और उस संकट की घड़ी से निकाल के क्या है हुगे उन बच्चों के उनके परिवार जौनों की तरफ से आपका आज मैं रदे से आभार में तकरता हू एक्सलेंसी आप भी बिलिबार की जानते हैं और पुरा विश्व भी जानता है कि युद्व के सबाए हमने दो प्रकार की भूमिकाओं का रास्ता अपनाया और उस भूमिका को निभारे का हमने भरपूर प्रयास किया है हमारी पहली भूमिका रही है मानुमिय रश्टिको कि ऐसे संक्रविवन सब्सकुरा ऑफिन को सब्सक्azione को पूरा करने में जिन अ करने बारत ने हो सका उतना एक मारिमन द में वुए पूरा करने का प्रयास कि रहत है आप जो मैं आपको विश्वाता हूं कि मारिवे दृस्टिकों से भी जिस प्रकार की मदद के आवश्रक्ता होगी भारत हमेशा हमेशा आपके साथ खड़ा रहेगा और दो को दब भारेज देगा एक्जेंसी हमने जो दूसरा माल जुना वो दूसरा माल जाए युद्ध से दूर रहे देगा हम बहुत ही कन्विक्षन के साथ युद्ध से दूर रहे हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम ततरस्त थे हम नूट्रल नहीं थे हम पहले दिन से ही पक्षकार रहे हैं और हमारा पक्ष है शांती था हम बुद्ध की धर्ती से आते हैं जहां युद्ध को कुछ स्थान में नहीं होता है हम मात्मा गांदी की धर्ती से आते हैं जिसने पूरे विश्व को शांती का सिर्देश दिया है एक्सलेंसी मैं आज विक्रेन आया है तब मैं एक सो चालीस करोर धार्तियों की फावना को लेकर आया है और एक सो चालीस करोर धार्तियों की फावना मानों पर से प्रेजित हैं और मैं आज युक्रेन की धर्ती पर शांती का संदेश दे करके आया एक्सलेंसी यहां से ने पहले मैंने ग्लोबल साउथ के कांफरेंस की करीब 120 देश के लोग दिया मैं उनकी तरप से भी शांती का संदेश दे करके आया है एक संसे आप गलिभा रहिते जानते हैं तो इनके लोग ही बगिवार्थ के जानते की शांती की हर प्रयास में भारत का सक्रिय योगदान रहा है और आप भली भारती जानते हैं कि हमारा एप्रोच पीपर सेंट्रिक रहा है और मैं आपको भी और पुरे वीश्व संभुदाय को विश्वाद दिनाना चाहता हूँ और भारत का कमिट्मेंट है और हम पस्त मानते हैं कि संप्रभुता और ख्षेत्री अखनता का सम्मान हमारी लिए सर्वोपरी है हम उसका समर्खन करते हैं कुछ समय पहले समर्खन में जब राष्पति पूतिन से मेडिया के सामने हांग से हांग मिलाकर कि मैं उनको कहा था कि ये युद्र का समय नहीं अब पिछली दिनों ये उच्छी में भुलगात के गयां कुछ वहां भी मैंने साब्छाप सतों में पीमान करीये कि कि किसी भी समंश्या का समाधान कि रण भूमी में कभी भी नहीं होता है समाधान का रास्ता बात्चित से ही निकलता है डायलोग से निकलता है डिप्लोमसी से निकलता है और हमने बिना समय खुआए उस दिशा में आगे बढ़ना चाहिए। दोनों पुक्षों को साथ बैठ करके इस संक्र की घड़ी से बाहर निकलने के रास्ते तलास निकले एक्सेलेंसी आजम जम रूबरू मिल रहे हैं तब मैं युकरेट की धरती पर और आप जब मैं बच्चों की शहादत को उस जगह को दे कर आया और मेरा मन भरा हुआ है तब मैं आज आप से शांती की और अगे बढ़ने के मारण पर विशेश तुप से चर्चा करना चाहूँगा एक्सेलेंसी मैं आप विश्वा दिनाना चाहता हूं कि शांती के हर प्रयास में भारत अपनी सक्रिय भूमी के निमाने के लिए त्यार है व्यक्तिकर तुप से मैं भ करना हूंगा एक मित्र के रूप में भारत विश्वा दिनाना चाहूंगा कि हम सब्स जल्दी से जल्दी शांती के सूरत को उपता हुआ देखें मेरी दर्ब से शांती के हर प्रयास में सक्रिय योग्जान के भूमिकां के साथ आपके सागत सत्कार के लिए बात बहुत बहुत आप घर विया देखें